Hello friends, welcome to modern classes. देखिए, हम लोग इस सीरीज में पढ़ने जा रहे हैं physics को, और physics का एक चैप्टर हम लोग लेकर आए हैं गति। आखिर गति होता क्या है, हालांकि इसके लाने का मकसद क्या है, तो अभी आगे जो आने वाला एग्जाम है, अभी ntpc का सेकेंड फेज वाला एग्जाम है वह बाकी है, तो उसके लिए भी हमारा यह महत्वपूर्ण होगा। और साथ ही साथ ग्रुप डी के लिए तो यह रामबाण होकर साबित होगा। ssc-GD का एग्जाम होने वाला है, उसके लिए भी फायदा होगा। तो आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं और science आपको उसमें पूछा जाता है तो आप इस चैप्टर को जरूर पढ़िए, क्योंकि यह देखा जाता है कि यदि आपका गति और गुरुत्वाकर्षण बल से रिलेटेड ये सब चैप्टर आपका कंप्लीट है तो मान लीजिए physics का पचास परसेंट कंप्लीट है। और इस चैप्टर को पढ़ाने के बाद हम प्रयास करेंगे कि इस चैप्टर से रिलेटेड जो न्यूमेरिकल बनते हैं, यानी आंकिक प्रश्न बनते हैं, उनका भी वीडियो लेकर आया जाए, जिससे कि आप आंकिक प्रश्न का भी अभ्यास करके अपने तैयारी को और ज़्यादा इंप्रूव कर सकें। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करके लेटेस्ट नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम गति को जब पढ़ने जा रहे हैं तो गति में इतने ही टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे। हालांकि इसमें एक दो टॉपिक ऐसे भी हैं जिसे हम छोड़े हुए हैं, जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो या किसी और वीडियो में हम लोग पढ़ लेंगे। देखिए, इसमें सबसे पहले हम बात करते हैं विराम क्या होता है। विराम एक ऐसी स्थिति होती है जिसके समय में, मतलब समय हम लें उसके बावजूद भी उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। जैसे यदि हम बात करें कि जैसे मान लीजिए एक वस्तु यहाँ है, ये वस्तु में मान लीजिए कि पाँच से जैसे एक बजकर दो मिनट हो रहे हैं, एक बजकर दो मिनट हो रहे हैं, और एक बज के दो मिनट में हम देखें कि यह इस प्रकार से है, और एक बजकर दो मिनट के बाद बीस सेकेंड बीत भी गया, यानी एक बजकर दो मिनट उसके बाद बीस सेकेंड हो भी गया, लेकिन यह जो गेंद टाइप का आपको दिख रहा है, यह गेंद वैसे के वैसे ही है। इसका मतलब इसके थोड़ा समय परिवर्तन हुआ है, लेकिन इसमें स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। इसका अर्थ यह है कि जब स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ तो यह वस्तु है वह विराम में है। रेस्ट, रेस्ट क्या होता है, अब बात को समझ गए होंगे कि किसी वस्तु जो है उसके स्थिति में समय के साथ परिवर्तन नहीं हो रहा है तो उसे हम विराम में कहेंगे। हाँ, एक बात और बताना भूल गए थे, अभी बता दे रहे हैं कि आप हमारी बातों को यदि अपने नोटबुक में नोट करना चाहते हैं तो हम बहुत शॉर्ट तरीका से बताने का प्रयास कर रहे हैं। वीडियो को रोक रोक कर आप उसे नोट भी कर सकते हैं, फिर पुनः स्टार्ट करके अपने तैयारी को कंटिन्यू कर सकते हैं। देखिए, हमारा जो दूसरा बात है वह क्या है, गति। गति क्या है, जस्ट इसके विपरीत होता है motion. क्या होता है भाई, अभी हमारे चैप्टर का भी नाम गति है। गति क्या होता है, तो गति एक ऐसी वस्तु की स्थिति होता है जो कि उसके समय के साथ परिवर्तन होता रहता है। जैसे मान लीजिए एक गेंद है, हम देख रहे हैं कि तीन बजकर पाँच मिनट पर वह क्या है, यहाँ है, लेकिन यह थोड़ा सा चेंज हो गया। ऐसा जरूरी नहीं कि इतना ज़्यादा चेंज होगा, हो सकता है थोड़ा सा भी मैनेज करके थोड़ा सा भी चेंज हो रहा है। तो यहाँ, यहाँ से यहाँ हो गया, मान लीजिए यह एक बजकर छः, सॉरी तीन बजकर छः मिनट में हो गया। तो मैं ऐसा कह सकते हैं कि समय लिया है और अपनी स्थिति में परिवर्तन भी किया है, इसका मतलब उसमें गति है। गति मतलब आप समझ रहे हैं कि कोई भी वस्तु हिल डुल रहा है, अपने नॉर्मली भाषा में कहें तो, तो वह क्या है, गति में है। हिल गया तो भी गति कहेंगे, और रुका है या चलता है, चलते चलते रुक गया है, वो भी गति में है, ऐसा हम कह सकते हैं। तो यह बात आपको समझना होगा। क्या हुआ, गति और विराम क्या हो गया, नहीं गति में क्या है, समय के साथ उसके स्थिति में परिवर्तन होगा और यहाँ समय के साथ स्थिति में परिवर्तन नहीं होगा। देखिए जो गति होते हैं वो चार प्रकार के होते हैं, और चार प्रकार में कौन कौन सा, एक रखीय रेखीय गति, उसके बाद वृत्तीय गति, उसके बाद दोलन गति, उसके बाद आवर्त गति। अब इसके कुछ हम लोग उदाहरण समझ लेते हैं। जैसे रेखीय गति किसे कहेंगे, ऐसी गति जो एक रेखा में हो उसे रेखीय गति कहेंगे। अपने भाषा में समझने का प्रयास कीजिए, हम यहाँ गारंटी ले रहे हैं कि आप पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो हम हंड्रेड परसेंट कह रहे हैं कि इसमें से कोई बात यदि आपसे पूछ रहा है कोई भी टॉपिक के विषय में तो आप हंड्रेड परसेंट एक्सप्लेन कर सकते हैं, जैसे हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। देखिए हाँ, रेखीय गति किसी रेखा में होती है, जैसे कि हम ऐसा कह सकते हैं जैसे बंदूक की गति हो गई, बंदूक में जो गोली की गति है ऐसा कहें तो गोली एक सीधी रेखा में जाती है। आ, उसके बाद आप अपने दिमाग में कल्पना कर सकते हैं जैसे तीर वगैरह हो गया, जैसे कि बाण से वगैरह बाण वगैरह निकलता है धनुष से, तो उसमें भी क्या होता है, तो एक रेखीय गति होती है, यानी जो सीधी रेखा में गति करे उसे रेखीय गति कहेंगे। अब वृत्तीय गति, वृत्तीय गति मतलब हम कहेंगे कि जो एक वृत्त के ऊपर गति कर रहा है। जैसे मान लीजिए यहाँ हम, जैसे मान लीजिए यहाँ हम खड़े हैं और यहाँ एक अपने हाथ में, मतलब एक हाथ से एक क्या करते हैं, एक गोले गोले के ऐसे रस्सी से बांध के ऐसे करके झुमा रहे हैं, तो वहाँ जो गति होगा क्या होगा, वृत्तीय गति। वृत्तीय गति मतलब एक गोल पथ पर क्या होता है, वृत्त के पथ पर गति होता है। जैसे कि ऐसे हम ऐसा कहें कि एक बॉल है, यहाँ कोई बच्चा है, यहाँ से कंटिन्यू ऐसे करके राउंड कर रहा है उसको, तो क्या हो जाएगा, हमारा वृत्तीय गति हो जाएगा। अब देखिए हम लोग समझते हैं दोलन गति। दोलन गति क्या होता है भाई, तो एक ऐसा गति जो कि डोलता हुआ आ, हमें काम करता हुआ दिखता है। जैसे कि मान लीजिए यहाँ हमारा घड़ी है, तो घड़ी में आप लोग देखे होंगे कि एक आ, ऐसे करके मान लीजिए हमारा एक घड़ी है और इस घड़ी में एक जिसे पेंडुलम घड़ी हम लोग कहते हैं, तो ऐसे करके लटका रहता है, हमेशा इधर उधर करते रहता है, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, दोलन गति। मतलब ऐसा गति जो कि डोलता हुआ है, अपने भाषा में समझने का प्रयास कीजिए, डोलता हुआ हो। जैसे झूला भी है, वो भी हमारा क्या है, एक दोलन गति। जैसे झूला भी है कि आगे पीछे आगे पीछे करके डोलता रहता है, मतलब एक ही गति को बार बार क्या करता है, ऐसे करके रिपीट करता है आगे पीछे करके, इसको हम दोलन गति कह सकते हैं। लेकिन आवर्ती गति और दोलन गति में थोड़ा सा समानता भी होता है, यह बात आपको समझने का प्रयास कीजिएगा। अब आवर्त गति को आवर्ती गति भी कहा जाता है, इसको कभी कभी दे देता है तो कंफ्यूज ना होइएगा। इसका सबसे अच्छा उदाहरण है मशीन, सिलाई मशीन होता है। तो सिलाई मशीन में यहाँ जो नीडल लगा होता है और यहाँ जो आपका कपड़ा होता है इसमें नीडल लगा होता है ऐसे करके, और क्या होता है, बार बार नीचे ऊपर नीचे ऊपर करता है। इसको हम क्या कहेंगे कि यह है आवर्त गति, मतलब एक ही गति को बार बार दोहराया जा रहा है उसे आवर्त गति कहेंगे। लेकिन जो दोलन गति है वह कर्व दृष्टि से काम कर रहा है, कर्व मतलब थोड़ा सा मुड़ा हुआ, जैसे देख रहे होंगे ऐसे करके, ऐसे एक ही गति को दोहराया जा रहा है तो इसको भी हम आवर्त गति कह सकते हैं। इस बात को समझने का प्रयास कीजिए। इसके विषय में हम बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं समझने का प्रयास करेंगे, बस ये जानेंगे कि जो गति है वह चार प्रकार के होते हैं। रेखीय गति रेखा में काम करता है, वृत्तीय गति है जो वह वृत्त पर काम करता है, उसके बाद हमारा दोलन गति है वह एक ही मतलब कि इसका सबसे अच्छा उदाहरण ये रखेंगे कि हमारा पेंडुलम घड़ी है या झूला है। और आवर्त गति मतलब ऐसी गति जो कि एक मतलब एक टाइम ऑफ पीरियड में क्या हो, बार बार रिपीट करके वो दोहराया जा रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, आवर्त गति कहेंगे। अब हम लोग समझते हैं दूरी के विषय में। देखिए जो दूरी होता है वो क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए हमारा एक बिंदु यहाँ है और दूसरा बिंदु यहाँ है, और इस बिंदु से लेकर दूसरे, यानी इस बिंदु का नाम ए दे रहे हैं, इस बिंदु का नाम बी दे रहे हैं। एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने में हम देख रहे हैं कि कितने रास्ते हमें मिल रहे हैं। तो देखिए एक रास्ता ये हो गया, एक रास्ता ऐसे करके हो जाएगा, एक रास्ता हमारा ऐसे करके हो जाएगा, मतलब बहुत सारे रास्ता हो जाएंगे। हो सकता है कि एक रास्ता ऐसे करके हमारा हो सकता है, हम जा सकते हैं, तो कई तरीक़े से रास्ता हो सकता है। तो ध्यान से समझना होगा कि एक बिंदु से लेकर दूसरे बिंदु तक के बीच की जो लंबाई होगी उसे हम क्या कहेंगे, दूरी कहेंगे। फिर से नोट कीजिएगा कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक के बीच की लंबाई को, किसी भी लंबाई को ध्यान दीजिएगा, किसी भी लंबाई को हम इसको भी दूरी कह सकते हैं और इसको भी दूरी कह सकते हैं, इसको भी दूरी कह सकते हैं, इसको भी दूरी कह सकते हैं। तो किसी भी लंबाई को हम क्या कहेंगे, दूरी कहेंगे। शायद हमारी बातों को आप समझ पाए होंगे। यहाँ जो दूरी है, डिस्टेंस क्या होता है, एक बिंदु से लेकर दूसरे बिंदु के बीच की लंबाई होती है। लेकिन अब उसके बाद यदि हम समझें visthafan के विषय में, डिस्प्लेसमेंट के विषय में, तो थोड़ा सा इसमें परिवर्तन होता है। क्या परिवर्तन होता है, इन दोनों को हम लोग एक साथ समझेंगे तभी हमारी बातें बन पाएंगी। देखिए जो visthafan होता है क्या होता है, बिंदु ए है और बिंदु क्या है, बी है, इन दोनों के बीच की जो न्यूनतम दूरी होगी, यानी कम से कम दूरी, यानी सीधी दूरी, वो क्या कहेंगे हम, visthafan कहेंगे। यह बात अब समझना है। क्या है कि एक बिंदु से लेके दूसरे बिंदु के बीच की किसी भी लंबाई को हम क्या कहेंगे, दूरी कहेंगे, और एक बिंदु से लेके दूसरे बिंदु तक के सबसे कम लंबाई को visthafan कहेंगे। याद रखना होगा visthafan हमारा केवल एक हो सकता है, लेकिन जो दूरी है वह कई प्रकार से अलग अलग हो सकते हैं। और यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात जो नोट करने वाली बात है, तो एक बात यह है कि जो हमारा डिस्टेंस होता है वो क्या होता है, केवल शून्य, सॉरी केवल पॉजिटिव होता है। कभी कभी शून्य हो सकता है, जैसे हम यहाँ हैं और हम बोल रहे हैं कि यहाँ से जाए गए भी नहीं और बोल रहे हैं कितना दूरी तय किए, तो इसका मतलब शून्य दूरी तय किए, ऐसा हो सकता है। तो ये पॉजिटिव होता है, ध्यान दीजिएगा। लेकिन डिस्प्लेसमेंट हमारा जो है यहाँ visthafan है, वह क्या होता है भाई, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है visthafan. तो visthafan क्या होता है, यह प्लस में भी होता है, माइनस में भी होता है और शून्य भी होता है, ध्यान दीजिएगा। यानी पॉजिटिव, निगेटिव और जीरो तीनों हो सकता है। कौन, ये visthafan. अब कैसे होगा तो इस विषय में समझने का प्रयास यदि कीजिएगा तो आप अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो लंबाई होगी, न्यूनतम लंबाई, उसको हम क्या कहेंगे, आ, प्लस में कहेंगे। लेकिन यही यदि आ, जो बी बिंदु यहाँ है, ए बिंदु यहाँ है, तो जब विपरीत दिशा में हम तय करेंगे उसको तो क्या होता है, वह निगेटिव हो जाएगा। शून्य कब होगा, जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ से गए, यहाँ गए, फिर पुनः आके यहाँ आ गए, यानी कि दूरी तो मैंने तय किया, डबल दूरी तय किया, लेकिन जिस बिंदु से चलना प्रारंभ किए थे उसी बिंदु पर पुनः आ गए, तो हमारे visthafan क्या हो जाएगी, शून्य हो जाएगी। इससे रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। अब इससे रिलेटेड कैसे प्रश्न बनते हैं थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। प्रश्न बताने से पहले हम आपको बता दें, ये वाला जो है वह क्या है, अदिश राशि है। क्या है, अदिश।
अदिश, अदिश समझ रहे होंगे, अदिश हो जाएगा। और उसके बाद जो हमारा ए वाला है वो क्या है, सदिश राशि है, ध्यान दीजिएगा, ए क्या है, सदिश। इसका मतलब यह क्या है, सदिश और अदिश किसे कहते हैं भाई, तो सदिश राशि उसे कहते हैं जिसमें कि परिमाण के साथ साथ हमारे पास दिशा भी हो। जैसे यहाँ हमें परिमाण मिल रहा है, यानी कि एक मात्रा मिल रही है और एक निश्चित दिशा मिल रहा है कि नहीं हमें इसी दिशा में जाना है। लेकिन यहाँ दूरी में हम देख रहे हैं कोई दिशा है नहीं, कभी इधर जा रहे हैं, कभी उधर जा रहे हैं, कभी इधर जा रहे हैं, ऐसे वैसे जा रहे हैं। तो क्या है, हमारा अदिश राशि है। यहाँ परिमाण मिल रहा है, ऐसा नहीं कि पाँच किलोमीटर दूरी है, तीन किलोमीटर दूरी है, ऐसा करके मिल रहा है हमें, लेकिन यह हमें नहीं मिल रहा है कि पाँच किलोमीटर किस दिशा में है। लेकिन यहाँ क्या मिल रहा है हमें कि दो किलोमीटर की यदि दूरी है, है एक निश्चित, मतलब कम से कम दूरी है, तो इस दूरी को हम ऐसा करें कि पाँच किलोमीटर दक्षिण साइड में, इसका मतलब कि वो हमें एक निश्चित दिशा ही बता रहा है और यह क्या है, विस्थापन है। हमारी बातों को आप अच्छी तरह समझ पा रहे होंगे कि दूरी क्या है, अदिश राशि है, विस्थापन क्या है, सदिश राशि है। अच्छा, सही मायने में देखा जाए तो दूरी और विस्थापन दोनों एक ही चीज़ है, बस इसमें दिशा आ गया है। तो ऐसा हम कह सकते हैं कि जो दूरी है, आ, हमारा दूरी का मात्रक क्या होगा भाई, तो इसका मात्रक हम ऐसा कह सकते हैं कि इसका मात्रक होगा केवल मीटर, क्योंकि एक दूसरे की एक जगह से दूसरी जगह की जो लंबाई होती है उसको हम लोग मीटर मापते हैं। तो आप सोच रहे हैं किलोमीटर नहीं कह सकते हैं क्या? कह सकते हैं, लेकिन एसआई मात्रक के विषय में बात करें, मतलब इंटरनेशनल जो सिस्टम के द्वारा बनाया गया है वह क्या होता है, मीटर होता है। और उसी तरह जो हमारा विस्थापन होता है उसके लिए भी मात्रक क्या होता है, मीटर ही होता है, क्योंकि वह भी एक बिंदु से लेकर दूसरे बिंदु के बीच की लंबाई ही है। यह बात आप समझने का प्रयास कीजिएगा। अब थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करते हैं इस पर जो हमारे प्रश्न बनते हैं कैसे बनते हैं। जैसे देखिए, जनरली प्रश्न हमारा दूरी और विस्थापन से वृत्त पर या वर्ग पर या कुछ टेढ़ी मेढ़ी रेखाओं द्वारा बनाया जाता है। जैसे हम यदि बात करें वृत्त पर, वृत्त पर हम बात बात कर रहे हैं, यहाँ देखिए जैसे मान लीजिए इसका ए, ए जो है क्या है, ए बिंदु है, ए क्या है, बी बिंदु है, और यहाँ क्या है, ओ बिंदु है। कोई व्यक्ति ऐसे करके रनिंग कर रहा है, रनिंग करके पुनः हमारा ए बिंदु पर चला आता है, तो समझने का प्रयास कीजिएगा, यहाँ से चलना प्रारंभ किया और पुनः यहाँ आ गया, इसका मतलब वह क्या है कि यदि मान लेते हैं इसकी परिधि यदि चौवालीस सेंटीमीटर है, आ, इसकी परिधि, तो इसका मतलब कि चौवालीस सेंटीमीटर क्या किया, दूरी को तय किया। क्या किया, दूरी को चौवालीस सेंटीमीटर तय किया, सेंटीमीटर या मीटर कहिए, चौवालीस मीटर दूरी को तय किया, ऐसा कहिए। यदि मीटर में दिया हमारा परिधि तब। लेकिन यदि कोई पूछा कि विस्थापन क्या हुआ भाई, तो विस्थापन के विषय में आप क्या कहिएगा कि जो विस्थापन होगा, विस्थापन होगा हमारा क्या हो जाएगा, जीरो। ऐसा इसलिए क्योंकि जिस बिंदु से हम चलना प्रारंभ किए हैं पुनः उसी बिंदु पर आ गए, तो हमारे दोनों बिंदुओं के बीच की कम से कम दूरी क्या है, तो जीरो है, इसलिए हम कह सकते हैं हमारा क्या हो जाएगा, विस्थापन शून्य हो जाएगा। अब इसमें दो, जो दूसरा पूछता है वर्क से रिलेटेड कैसे पूछता है। अच्छा मान लीजिए कि यह बिंदु जो व्यक्ति है यहाँ से गया और यहाँ से होते हुए यहाँ आके रुक गया, बी बिंदु पर रुक गया, तब हमारा दूरी क्या होगा, तो उस समय हमारा दूरी टोटल यदि चौवालीस सेंटीमीटर, चौवालीस मीटर हमारा है, यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या होगा बाईस, तो उस समय हमारा जो दूसरा पीरियड होगा उसमें बाईस सेंटीमीटर हमारा क्या, सॉरी बाईस मीटर दूरी हो जाएगा। लेकिन यदि विस्थापन के विषय में कहें तो ए से बी बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी यानी सीधी रेखा की दूरी को हम कह सकते हैं, यानी कम से कम दूरी यहाँ से लेकर यहाँ तक होगा, तो इसका मतलब व्यास के बराबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, व्यास के बराबर, यानी डी के बराबर हो जाएगा। ऐसा मान ले रहे हैं कि जो चौवालीस सेंटीमीटर परिधि होता है तो इसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर होती है, तो इस पीरियड में जो व्यास होता है वो क्या होता है, चौदह सेंटीमीटर। यह बात हमें याद है, हालांकि आयतन वाले चैप्टर में हम आपको पढ़ा चुके हैं। उसके बाद यदि देखा जाए तो हमारा वर्क से रिलेटेड कैसे पूछता है भाई, तो देख लीजिए वर्क से रिलेटेड पूछता है, जैसे मान लीजिए हमारा दस सेंटीमीटर क्या है भुजा, दस मीटर भुजा है, ऐसे दस मीटर की टोटल भुजाएँ हैं, ऐसा मान लेते हैं, दस मीटर की क्या है भुजाएँ हैं। कोई व्यक्ति यहाँ से चलना प्रारंभ कर रहा है, यहाँ ए बिंदु उसका ए है, बी बिंदु है, ए है सी बिंदु, ए है डी बिंदु। ए से लेकर बी तक गया तो हम कहेंगे दूरी क्या होगा, तो दस मीटर होगा। विस्थापन क्या होगा, वो भी दस मीटर होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी न्यूनतम दूरी दस मीटर ही है, और इस तरह से जो दूरी डिस्टेंस तय कर रहे हैं वो भी क्या है हमारा दस मीटर है। यदि कोई व्यक्ति यहाँ से लेके ऐसे रनिंग करते हुए फिर पुनः ए बिंदु पर आ जा रहा है तो उस समय उसका दूरी क्या तय हुआ, तो दस, दस बीस, दस तीस, दस चालीस, यानी चालीस मीटर की दूरी तय करेगा। लेकिन यदि विस्थापन के विषय में कहें तो विस्थापन क्या हो जाएगा हमारा, शून्य हो जाएगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ए बिंदु से चलना प्रारंभ किया था और ए बिंदु पर ही आकर रुक गया, समझ पा रहे होंगे। उसके बाद यदि कहा जाए कि बिंदु, कोई व्यक्ति है ए से चलना प्रारंभ किया है और सी बिंदु तक आकर रुक गया है, तब आप बताइए कि उसका विस्थापन क्या होगा। पहले दूरी देख लीजिए, दूरी क्या होगा, तो दस और दस क्या हो जाएगा, बीस हो जाएगा। लेकिन विस्थापन के विषय में कहें, विस्थापन एक बिंदु से लेकर जो दूसरे बिंदु के बीच की न्यूनतम दूरी होगी उसी दूरी को कहेंगे, जैसे यानी ए से लेकर सी तक की, तो इसका क्या मतलब हो जाएगा, एक कर्ण हो जाएगा। कर्ण क्या होता है, यदि भुजा हमारा ए है तो कर्ण हमारा क्या होता है, कर्ण क्या होता है भाई, तो ए रूट टू होता है। हालांकि ये मैथ वाले चैप्टर में हम बता चुके हैं। तो इसका मतलब यह क्या हो जाएगा, दस रूट दो। तो हम कहेंगे कि इसका विस्थापन क्या हो जाएगा, दस रूट दो हो जाएगा। यह बात हम बता चुके हैं मैथ वाले चैप्टर में कि यदि भुजा ए रहती है तो कर्ण हमारा ए रूट टू हो जाता है। कैसे हो जाता है हम बता चुके हैं। अब देखिए तीसरा प्रश्न और कैसे पूछता है भाई, जैसे मान लीजिए कि कोई व्यक्ति कह रहा है कि यहाँ से लेके छः मीटर ऊपर ऐसे गया, मान लीजिए छः मीटर गया ऐसे, छः मीटर के बाद फिर पाँच मीटर गया, फिर मान लीजिए तीन मीटर गया, फिर दो मीटर गया, ऐसे कह के कह रहा है हमसे कि आप बताइए कि यहाँ बिंदु ए है, बी है, सी है, डी है और ई है। कह रहा है कि ए से लेके ई तक का दूरी बताइए। तो दूरी आप क्या बताइएगा, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह में तीन जोड़ दीजिएगा, फिर दो जोड़ दीजिएगा, तीन दो पाँच, ग्यारह पाँच कितना है, सोलह मीटर। ऐसा सब मीटर में दिया हो तब ठीक है, सब मीटर में दिया हो। लेकिन विस्थापन कैसे ज्ञात कीजिएगा, इसके लिए सबसे आसान तरीका बता रहे हैं आपको। कैसे ज्ञात कीजिएगा, ए वाला जो लाइन है तीन वाले को ध्यान दीजिएगा, ये छः है और जो तीन है उसको खींच के नीचे लाइए और जो ए वाला है उसको इधर लाइए। नहीं समझे, यहाँ हम इसको कह रहे हैं यहाँ कर दीजिए और ए वाला लाइन है उसको यहाँ कर दीजिए। तो यहाँ देख रहे हैं कि कुछ ऐसे हो जाएगा, तो ए वाली लाइन कितना हो जाएगी, छः और प्लस ए तीन नौ हो जाएगा, और यहाँ क्या है दो और पाँच क्या हो जाएगा सात। तो सात और नौ पाइथागोरस प्रमेय का यूज करके हम ऐसा कर सकते हैं कि रूट में इसका वैल्यू होगा सात का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर। अब इसके विषय में आप सोच रहे हैं कि डिटेल्स बताएंगे तो ऐसा कभी नहीं है, क्योंकि हम मैथ वाले चैप्टर में पढ़ा चुके हैं टोटल कि पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, उसका यूज हम लोग कैसे कैसे करते हैं। यहाँ हम कुछ नहीं बताने वाले, बस इतना बताएंगे कि इसका कॉन्सेप्ट कैसे लगता है। अब चलिए विस्थापन के विषय में हम समझा चुके हैं, अब हम लोग बात करेंगे चाल के विषय में, वेग के विषय में। आपको जो भी कुछ इसमें इंपॉर्टेंट लग रहा है, जो भी हम बता रहे हैं, हालांकि सारा कुछ इंपॉर्टेंट है, लेकिन जहाँ से भी कोडिंग वर्ड मिल रहा है कि हमें इसे लिखना है तो उसे आप कॉपी में नोट कर सकते हैं और करना भी चाहिए। जैसे हम बात करें चाल के विषय में, चाल क्या होता है भाई, तो चाल क्या होता है, जैसे कि हम लोग दूरी पढ़ें, बस दूरी का आ, मतलब एक प्रकार से कहें कि दूरी के पिताजी हमारे चाल हैं और विस्थापन के पिताजी वेग हैं, ऐसा कहें तो, या बेटा कहिए या पिताजी कहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो दूरी के पिताजी चाल कैसे हैं भाई, तो हम ऐसा कहें, चाल की पहले डिफिनेशन सुनिए। एकांक समय में जो हमारा वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी होती है उसे आप चाल कहते हैं। तो समझने का प्रयास कीजिए, जैसे एक बिंदु है हमारा ए है, बी बिंदु है, डिफिनीशन आपको नोट करना है तो क्या कीजिएगा नोट, एकांक समय अंतराल में, यानी एकांक समय में, अंतराल में नहीं कहें, एकांक समय में तय की गई दूरी को चाल कहते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ से हम ऐसे करके गए, यहाँ पहुँच गए, और हम इसको तय करने में मान लीजिए कि 20 सेकंड का समय लिए हैं, और यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी है यदि मान लीजिए 40 मीटर, तो हम ऐसा कहते हैं कि चाल क्या होगा हमारा, तो एकांक समय में, एकांक समय का मतलब जब भी एकांक का बात आता है वह आपके हर में चला जाता है, जैसे चाल बराबर ऐसा लिखेंगे, चाल बराबर क्या हो जाएगा, जो भी दूरी हमारा है ऐसे दूरी और बटा में समय। हालांकि चाल बराबर दूरी बटा में समय वाले चैप्टर में हम पढ़ा चुके हैं, यानी chal duri समय वाला में। तो चाल बराबर दूरी बटा में समय, तो यहाँ हम कह सकते हैं कि 40 मीटर की दूरी को तय करने में 20 सेकेंड का क्या लगा है, समय लगा है। इस प्रकार से हम इसको काटेंगे तो दो बार में कटेगा, इसका 2 मीटर बटा में सेकंड हो जाएगा। इसका अर्थ यह है कि मीटर प्रति सेकंड हमारा क्यों आया भाई, तो हमारा क्या है, मात्रक है। क्या है, मात्रक। कौन सा मात्रक है भाई, एसआई मात्रक है, याद रखिएगा। और एक बात बताइए कि दूरी हमारा अदिश हो रहा था, तो ये क्या है, कौन सा राशि है भाई, तो इसका जो राशि है वह क्या है, राशि हमारा अदिश राशि है। इसका मात्रा में परिवर्तन होगा कोई तो दिक्कत नहीं है, आप लोग समझने का प्रयास कीजिएगा कैसे हमें शुद्ध करना है। तो क्या हो जाएगा, अदिश राशि हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद यदि बात किया जाए कि ये मतलब जो चाल है वह अदिश क्यों हो रहा है, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारा जो दूरी है वह अदिश राशि है, यानी मतलब हमें कोई एक निश्चित दिशा में ले ही नहीं जाता है। दूरी क्या हमारे निश्चित दिशा में नहीं ले जाता है। जब दूरी निश्चित दिशा में नहीं तो हमारा चाल क्या निश्चित दिशा में होगा, नहीं होगा। जब चाल भी निश्चित दिशा में नहीं होगा तो हम क्या कहेंगे कि हमारा क्या है, अदिश राशि है। ध्यान दीजिएगा वो सारे जो राशियाँ हैं वो अदिश राशि सदिश राशि कैसे बनते हैं, जो उनमें दिशा और परिमाण दोनों मिलते हैं। जैसे इसमें परिमाण मिला है, क्या परिमाण मिला भाई कि दो मीटर प्रति सेकंड, लेकिन दिशा नहीं मिला है किस दिशा में। लेकिन हालांकि हमारे किसी भी क्वांटिटी में लिखना तो नहीं पड़ता है कि द, दो मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से उत्तर दक्षिण ऐसा कुछ लिखते नहीं है, लेकिन एक बात समझना है यदि स्पीड है तो हमारा क्या हो जाएगा, अदिश राशि हो जाएगा। हम लोग थोड़ा सा समझते हैं visthafan के विषय में, सॉरी वेग के विषय में। तो वेग हमारा क्या है भाई, तो वेग के विषय में समझिए। इसका जो पहले आ, बात करें कि बिंदु ए है, कॉन्सेप्ट समझिए, पहले डिफिनीशन सुन लीजिए उसके बाद कॉन्सेप्ट। इसका डिफिनीशन कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, एकांक समय में एक बिंदु से लेके दूसरे बिंदु के बीच में जो तय किया गया visthafan होता है उसे हम क्या कहते हैं, वेग कहते हैं। एक बिंदु से दूसरे बिंदु के बीच में जो visthafan होता है उसको एकांक समय में तय किया जाता है तो वेग कहते हैं। यानी हम कहेंगे ए है या क्या है, बी है, मतलब वहाँ जहाँ दूरी का प्रयोग कर रहे थे वहाँ क्या हो जाएगा, visthafan हो जाएगा। यानी ए से बी तक का जो visthafan है उसको तय करने के लिए जो समय लग रहा है उसके अनुपात को हम क्या कहेंगे, visthafan कहेंगे। यानी वेग बराबर, वेग क्या है, visthafan बटा में समय, ऐसे मतलब कि visthafan बटा में क्या हो जाएगा, समय। यानी कि जो हमारा यदि बात करें वेग क्या है तो एकांक समय में तय किया गया visthafan है, ऐसा हम कहें कि एकांक समय में तय किया गया visthafan. जैसे मान लीजिए ये भी चालीस मीटर यदि है हमारा और इसको तय करने में यदि बीस सेकंड का समय हमें लग रहा है तो इसका मतलब यहाँ से क्या हो जाएगा भाई कि हमारा जो वेग निकलेगा क्या निकलेगा, चालीस बटा में आ, क्या है बीस, इसमें बीस दुना के चालीस ये मीटर है बटा में सेकंड है। तो ऐसा हम कह सकते हैं कि बीस दुना के चालीस यानी दो ऐसे दो मीटर प्रति सेकंड। और आपको यहाँ समझना ए वाली जो बात है वो क्या है, हमारा मात्रक है। किसका मात्रक, एसआई मात्रक, यह आप समझ रहे हैं। और यह क्या है, एक सदिश राशि है। ऐसा इसलिए क्योंकि जो visthafan है वो क्या है, एक निश्चित दिशा में हमें ले जाता है, तो यह क्या है, सदिश राशि है। समझ लीजिएगा, छोटाई बड़ाई पर ध्यान मत दीजिएगा, आप लोग इसको मैनेज करने का प्रयास कीजिएगा। क्या है, अदिश राशि है। अब आपको ध्यान में रखना है कि visthafan और ए, विस्था सॉरी चाल और वेग में हमें अंतर पूछता है कि चाल क्या है, वेग क्या है। तो ध्यान दीजिएगा चाल और वेग में अंतर, एक सबसे बड़ा अंतर यह है कि चाल दूरी से निकलता है, वेग क्या है, visthafan से निकलता है। चाल हमारा अदिश राशि है, वेग क्या है, सदिश राशि है। और एक बात यह भी ध्यान देना है कि चाल हमारा धनात्मक होगा, अब वेग होगा ऋणात्मक भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है और हमारा पॉजिटिव भी हो सकता है, जैसे कि हमारा visthafan हो रहा था। तो ये तीन बातें आप लोग को ध्यान रखना है। हालांकि आप इस बात को तो समझ लिए, बस आपको एक बात याद रखना है कि चाल बराबर दूरी बटा में समय और क्या बोलते हैं वेग बराबर visthafan बटा में समय। ये बातें यदि आपको याद है तो सारा न्यूमेरिकल आप लोग सोल्व कर सकते हैं। आज ज़्यादा से ज़्यादा सवाल तो आज इस समय न्यूमेरिकल से पूछ रहे हैं, कॉन्सेप्ट यदि आपको क्लियर है तो किसी भी न्यूमेरिकल को आप सोल्व कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग समझते हैं tvaran के विषय में। देखिए अब हम लोग समझेंगे tvaran के यानी acceleration के विषय में, acceleration क्या होता है। चलिए इसको हम लोग समझते हैं कि acceleration क्या होता है। आ, जैसे हम लोग अपने पहले दैनिक जीवन में समझ लेते हैं इसको। जैसे मोटरसाइकिल वगैरह हम बाइक वगैरह चलाते हैं या कार चलाते हैं तो स्पीड में हमारे नीचे एक एक्सेलेरेटर दिया होता है जिसे हम लोग दबाते हैं तो हमारी गाड़ी की स्पीड क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, तेज़ हो जाती है। तो वह बस उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एक्सेलेरेटर कहते हैं, यानी कि tvaran कहते हैं, acceleration कहते हैं। जैसे मान लीजिए ऐसा हम कह रहे हैं, इसका डेफिनेशन यदि सुनना चाहें तो कि आ, समय के साथ वेग में जो परिवर्तन होता है उसको क्या कहते हैं, tvaran कहते हैं। वेग में परिवर्तन जैसे ऐसा हम कह रहे हैं कि मान लीजिए हमारा बिंदु ए है यहाँ और हमारा यहाँ बिंदु बी है, और एक गाड़ी रफ्तार से यहाँ आती हुई हमें नज़र आ रही है, और यहाँ हम एक मीटर ऐसा मशीन लगाए हुए हैं जो कि यहाँ जब ही गाड़ी आएगी तो इसकी स्पीड को माप देगा, और यहाँ भी एक मशीन हम लगाए हैं जो कि इसकी स्पीड को माप सकता है। स्पीड ना कहें, वेग कहें, यानी वेलोसिटी कहें, वेग को माप सकता है। तो यहाँ जब मापा हो तो देख रहा है कि 50 मीटर प्रति सेकंड के स्पीड से यह गाड़ी जा रही थी, लेकिन यहाँ जो मशीन लगा है लगभग यहाँ से कुछ दूरी पर लगा हुआ है, और जो लगा हुआ है ऐसा हम देख रहे हैं कि यहाँ हम देखें तो 80 मीटर प्रति सेकंड हो गया, 80 मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा इसकी स्पीड, ऐसे यदि हम देख रहे हैं। और यहाँ वाला मशीन में नोट करके बता दिया, और हम देख रहे हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक जो गाड़ी गई है उन उसमें केवल हमें 10 सेकंड का समय लगा है। कितना, 10 सेकंड का समय लगा है। तब हम देख रहे हैं कि वेग में परिवर्तन हुआ है और समय के साथ, यानी समय में थोड़ा हम लिए हैं तो उसके वेग में परिवर्तन हो गया, तो हम कह देंगे कि इसे हम tvaran कहते हैं। हमारी बातों को समझने का प्रयास कीजिएगा। और इसके लिए जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, ए बराबर V minus U by T. इसको क्या कहते हैं हम लोग, अंतिम वेग, अंतिम अंतिम वेग कहते हैं। इसको क्या कहते हैं, प्रारंभिक वेग, अंतिम प्रारंभिक आप समझ रहे होंगे, इसको क्या कहते हैं, यहाँ समय अंतराल रहता है। क्या है, समय अंतराल, समय अंतराल। जैसे कि हम ऐसा कह देंगे कि हमारा यदि इसके अकॉर्डिंग हम इसको निकालना चाहें तो क्या होगा, थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। भी मतलब अंतिम वेग हमें क्या मिला है, हम देख रहे हैं कि अंतिम वेग मतलब बाद वाला वेग क्या है, अस्सी है, और फिर पहले वाला वेग क्या है, पचास है। तो अस्सी माइनस पचास करेंगे, समय हमारा कितना लगेगा, दस सेकंड का। समय अंतराल मतलब पहले वाले समय और दूसरे वाले समय में कितना अंतर है, इसी को हम देखेंगे। तो यहाँ से हमारा क्या निकला भाई, तो तीस बटा में क्या हो जाएगा, दस, इसको काट देंगे तो क्या हो जाएगा, तीन। और जो होगा, यह बात आपको समझना है, यह क्या होगा, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर में। ऐसा आप पूछ सकते हैं, ऐसा क्यों कि देखिए यहाँ जो चालों का अंतर है वो क्या होगा, मीटर प्रति सेकंड में होगा, लेकिन हमें भाग करना है समय से, यानी सेकंड से भाग करना है, तो हमारा भाग नीचे होगा। इस प्रकार से मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा हमारा। यह आप समझ रहे हैं, इसका मतलब तीन मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, यानी कह देंगे कि इसका अर्थ यह है कि तीन मीटर प्रति सेकेंड के हिसाब से, यानी एक सेकेंड में तीन मीटर प्रति सेकेंड, समझिएगा, एक सेकेंड में तीन मीटर प्रति सेकेंड रफ्तार क्या हुआ है, बढ़ गया है। तो समझ में आ गया आपको कि tvaran होता है समय अंतराल, मतलब समय के साथ वेग में परिवर्तन होता है, और जो जिस दर से होता है उसी को क्या कहते हैं, tvaran. तो किस दर से होता है, हो रहा है यहाँ तीन मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से एक सेकंड में हो रहा है, तो इसको हम क्या कहेंगे, tvaran कहेंगे। अब आपको समझ में आना होगा कि यहाँ जो हमारा tvaran हो रहा है वह वेग के साथ काम कर रहा है। किसके साथ काम कर रहा है, tvaran जो है वह क्या है, वेग के साथ काम कर रहा है। यह बात आपको नोट करना होगा। और यह भी क्या होता है, तो जब वेग के साथ काम कर रहा है तो इसका मतलब यह भी क्या होगा, सदिश राशि होगा। सब चीज़ को लिंक करके पढ़िए। visthafan सदिश था, वेग सदिश हो गया, वेग सदिश था, tvaran सदिश हो गया। ठीक है, सदिश इसलिए क्योंकि एक दिशा हमें प्रदान किया जाता है। अब आपको यहाँ ये समझना है कि ये जो tvaran होता है वो तीन प्रकार से होता है। क्या होता है, एक पॉजिटिव होता है, एक जीरो होता है, एक निगेटिव होता है। जब तीन प्रकार से होता है तो इसको हम लोग क्या क्या कहते हैं, जैसे देखिए यहाँ जब प्लस, यहाँ देखिए जो हमारा प्लस में tvaran आया है इसको हम लोग acceleration कहते हैं, tvaran कहते हैं। यदि यही हमारा यहाँ आ जाए, हम लोग यहाँ लिख देते हैं tvaran, इसको कहेंगे, इसको क्या कहते हैं, मंदन। मंदन मतलब क्या होता है, डी acceleration, मतलब कि जब हमारी स्पीड धीरे हो रही है तब हम क्या कहेंगे उसको डी acceleration. जैसे मान लीजिए हम आ, ऐसा कहेंगे कि गाड़ी हम चला रहे हैं और अस्सी के स्पीड से और आगे ब्रेकर है तो हम ब्रेक लगाते हैं। जब ब्रेक लगाते हैं तो हमारी स्पीड डायरेक्ट क्या होती है, डिक्रीज होती है, होने लगती है, घटने लगती है। जैसे हम ऐसा कहें कि जस्ट इसका उल्टा हो गया, यहाँ उल्टा हो गया, जैसे पहले अस्सी था और आगे हमें ब्रेकर मिला तो हम तुरंत उसको घटा के चालीस कर लिए, मतलब ब्रेक लगाया और चालीस कर लिए। इसका मतलब अंतिम वेग हमारा ये हो जाएगा। इसका मतलब हम थोड़ा यहाँ समझने का प्रयास कर रहे हैं, कैसे हम सोल्व करेंगे। अंतिम वेग चालीस, अब माइनस क्या करेंगे अस्सी, अब बटा में हमें समय क्या लगा है, दस सेकंड का समय लगा है। इसका मतलब हम करेंगे तो माइनस चालीस बटा में क्या हो जाएगा दस। इसका अर्थ है कि माइनस चार मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा, tvaran हो जाएगा। आप समझ पा रहे हैं। तो यहाँ से हमारा क्या निकला, माइनस में निकला। इसका मतलब माइनस में जो भी tvaran निकलता है उसको हम क्या कहते हैं, मंदन। यदि हमको थोड़ा सा ये भी लैंग्वेज समझने का प्रयास कीजिएगा, हम कहेंगे कि हमको इस बात को पॉजिटिव में दर्शाना है, इससे हम बोलेंगे कि चार मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर यह क्या है, tvaran नहीं है, यह मंदन है। तो यदि हम मंदन कह रहे हैं तो माइनस को हम हटा सकते हैं, लेकिन जब tvaran कह रहे हैं, कह रहे हैं कि चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर tvaran है, तो हम क्या कहेंगे, tvaran से इसको कहना गलत हो जाएगा। हमको ऐसा कहना होगा कि माइनस चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हमारा tvaran है, तब सही होगा। उस मंदन को भी हम tvaran में कह सकते हैं यदि माइनस लगा दें तो, समझ पा रहे हैं। तो इस प्रकार से आपको ध्यान में रखना होगा। और इसमें थोड़ा बीमा वगैरह के विषय में पूछता है physics में, बीमा भी देख लेते हैं क्या होता है भाई। तो एम एल टी के फॉर्म में हमारा जो चलता है, एम एल टी के फॉर्म में। अच्छा, यम क्या है भाई, द्रव्यमान के विषय में कहता है, यल हमारा लंबाई के विषय में यानी कि मीटर के विषय में कहता है, और टी आपका समय यानी कि सेकंड के विषय में कहता है। तो यदि बात करें हम थोड़ा सा शुरू से ही देख लेते हैं, जैसे हमारा दूरी है, तो दूरी क्या हमारा है, एक मीटर है, मीटर की जो बीमा होगा क्या होगा, यल होगा। इसको बड़ा कोष्टक में हम लोग लिखते हैं। और visthafan के लिए भी वही, और हमारा चाल है, चाल क्या है, मीटर प्रति सेकंड था, तो मीटर प्रति सेकंड था, तो इसके लिए क्या हो जाएगा भाई, तो यल आ, उसके बाद टी जो नीचे है उसको हम माइनस वन कर सकते हैं, यल टी ऐसे करके हो जाएगा। आपको यदि यम के साथ मिला है तो यम को आप जीरो लगा के लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो वेग का भी हमारा वही हो जाएगा। उसके बाद tvaran के विषय में देख लेते हैं, tvaran का क्या हो जाएगा, तो हमारा क्या है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसका मतलब यल और टी के पावर माइनस टू हो जाएगा, क्योंकि नीचे हमारा यस दो है, और यहाँ यम के साथ लिखना चाहते हैं तो जीरो लिख दीजिए, या नहीं भी लिखते हैं तो कोई बात नहीं है। तो इसका हमारा क्या हो जाएगा, बीमीय सूत्र कहते हैं या बीमा कहते हैं। तो आशा करते हैं कि इस बात को आप समझ लिए होंगे कि tvaran क्या होता है, मंदन क्या होता है और शून्य क्या होता है। अच्छा, ये भी समझिए शून्य क्या होता है, इसके विषय में हम नहीं बताया अभी। जैसे मान लीजिए हम पचास के स्पीड से चल रहे हैं, यानी पचास मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रहे हैं और दस सेकंड बीत भी गया हमारा, और देख रहे हैं कि पचास मीटर प्रति सेकंड वेग है हमारा, मतलब वही है, इसका मतलब हमारा जो अंतर है वह जीरो है। क्या चालों में अंतर हमारा यदि जीरो है तो हमारा tvaran क्या होगा, जीरो होगा। समझ पाए हम क्या कह रहे हैं, यदि हम अपने गाड़ी के स्पीड को तेज कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, तब उस समय हमारा tvaran होगा, जब घटा रहे हैं तो मंदन होगा, नहीं घटा बढ़ा रहे हैं तो जीरो होगा। यह तीनों कंडीशन हमें प्राप्त होता है। अब हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा रह गया वह क्या है, gaililiyo ka samikaran. और इसके अलावा भी हमारा गति वाले चैप्टर में दो चीज़ रह गया है, हालांकि तीन चार चीज़ रह गया है। क्या क्या रह गया है, वित्तीय गति हम नहीं बताए हैं, थोड़ा सा उसको डिटेल्स बताना है, उसके बाद प्रक्षेप गति बताना है, उसके बाद आपको बता दें औसत गति बताना है, और उसके बाद बता दें कि जो चाल समय वेग ग्राफ है ये होता है, इसका ग्राफ वाला जो क्वेश्चन आता है वह भी थोड़ा सा टफ लेवल में हो जाता है, हालांकि पूछने की संभावना थोड़ा कम होती है लेकिन पूछ सकता है, तो उसको बताना है। हालांकि उसको किसी नेक्स्ट वीडियो में हम देख लेंगे या किसी और वीडियो में देख लेंगे। चलिए हम लोग समझते हैं gaililiyo ka samikaran क्या होता है। देखिए इसमें थोड़ा समझने का प्रयास कीजिएगा। जो हमारा gaililiyo ka samikaran है, गैलीलियो वैज्ञानिक थे, वह अपने आ, मतलब गति के रिस्पेक्ट में तीन समीकरण दिए थे और ये तीनों समीकरण बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप ग्रुप डी का परीक्षा जनरली दे रहे हैं तो ये बात मान के चलिए कि यदि न्यूमेरिकल आ रहा है तो नब्बे परसेंट चांस है कि इन्हीं तीनों फार्मूला पर बेस्ड होगा, यह समझ लीजिएगा। यहाँ जो हमारा समीकरण था v बराबर u प्लस ए टी था, उसके बाद s बराबर u t plus half A t square, v square बराबर होता है u square plus two A S. हालांकि इस समीकरण को केवल क्या है आपको आज रटना है, नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे इसका न्यूमेरिकल सॉल्व कराएंगे और ये सारी चीज़ें हम आपको याद करा देंगे, हमारा गारंटी है।
और इससे रिलेटेड कैसे प्रश्न आते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इसमें कौन कौन क्या है इसके विषय में थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे यू क्या है, हमारा प्रारंभिक वेग है। कहाँ यू है भाई, तो देखिए यू कहाँ कहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है। स्क्रीनशॉट पहले ही ले लीजिए। उसके बाद देखिए हमारा अंतिम वेग क्या है, अंतिम वेग हमारा v है, यानी v कहाँ है, यहाँ है, इसमें नहीं है, देखिए यहाँ है। उसके बाद tvaran क्या है हमारा, a है, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है। उसके बाद हमारा t क्या है, समय है, समय हमारा कहाँ दिया है, इसमें दिया है, इसमें दिया है, इसमें नहीं दिया है। उसके बाद जो दूरी है, देखिए यस को हम लोग दूरी या visthafan दोनों कहते हैं, यानी कि दूरी पूछेगा तो भी हम यस बराबर निकालेंगे और visthafan जनरली कहेगा तो हम क्या कहेंगे, यस बराबर ही निकालेंगे, क्योंकि दूरी और visthafan दोनों एक ही चीज़ है, बस उसमें दिशा का आ, मतलब पंगा होता है, एक प्रकार से दिशा का पंगा होता है बस। दूरी क्या है भाई, तो यस हमारा है, यस कहाँ दिया है, केवल इसमें दिया है और इसमें दिया है, समझ पा रहे हैं। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इन अलग अलग फार्मूला का यूज करके, तीनों फार्मूला का यूज करके हम लोग क्या कर सकते हैं, तो हम लोग यह निकाल सकते हैं कि जो हमारा न्यूमेरिकल है उसमें किस विषय में पूछा जा रहा है। अच्छा एक बात और हम लोग देख लेते हैं, औसत चाल क्या होता है, इसको भी देख लीजिए। हालांकि औसत चाल हम बता चुके हैं किसमें, अपने चाल समय दूरी मैथ वाले चैप्टर में। इसमें होता है क्या कि <clears throat> भी ए भी लिख रहे हैं, इसका मतलब एवरेज वेग two V one V two बटा में V plus sorry V one plus V two, ये क्या है भाई, औसत चाल है। लेकिन एक बात ध्यान दीजिएगा, यह कब काम करता है कि जब एक ही दूरी को दो अलग अलग चालों द्वारा तय किया जाता है तब क्या काम करता है। मतलब जहाँ जैसे यहाँ देखिए ए से लेकर बी तक हमें जाना है और रिटर्न आना है तो भी चल जाएगा, या एक बार गए फिर दूसरे वेग से गए तब हमारा काम चल जाएगा। लेकिन यदि ऐसा कह रहा है कि एक ए से बी तक जाने में दस मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से गए और ए से लेकर सी तक जाने में तीस मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से गए, तो कह रहे हैं कि आप औसत वेग ज्ञात कीजिए, तो ऐसा नहीं होगा। एक ही दूरी को दो अलग अलग चालों से तय करेंगे तो बात बनेगा। और ये भी ध्यान देना है कि इसके लिए एक अलग समय देगा और इसके लिए एक अलग समय देगा, तो उस पीरियड में इसको दूसरे मेथड से बनाते हैं जो कि हम chal duri समय वाले में बता चुके हैं। आशा करते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जो भी कुछ बताने का प्रयास किए हैं आप समझ पाए होंगे। यदि ऐसा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।